पिल्मों के अलावा अपने सोशल मीरिया पोस्ट की वजह से भी सुर्खियों में रहते हैं वो सामाज एक और राजनीतिक मुद्दों पर हमेशा प्रतिक्रिया देते रहते हैं बीते दिनों जीशान अयूब CAA और NRC का विरोध करने की वजह से काफी सुर्खियों में थे इस बार वो उतर प्रदेश में मंदर बनाने पर टिपपड़ी करने की वजह से चल्चा में है उनकी इस टेपड़ी की मशहूर गाई का मालेनी अवस्थी ने आलोच ना की है जीशान अयूब ने अपने ओफिशिल ट्विटर अकाउंट पर लिखा पहले उतर प्रदेश को नर्क बना रहे हैं फिर मंदिर बना के ठीक करेंगे जीशान अयूब के इस ट्विट पर गाई का मालेनी अवस्थी ने पलटवार किया उन्होंने ट्विटर पर लिखा इनके मन में दबी बैठी नफरत और असहिश्णोता इनके ट्वीट पर उतराई है भाशा देखिए, विचार देखिए और ये एक कलाकार है मालेनी अवस्थी के इस ट्वीट पर तमाम सोशल मीडिया यूजर्स अपनी प्रतिक्रिया दे रही है मालेनी अवस्थी हिंदी भाशा की मश्हूर गाई का है वो अवधी, बुंदेली और भोजपुरी भाशा में गाती है मालेनी अवस्थी ठुमरी और कजरी से भी लाखो दर्शकों के दिलों को जीच चुकी है पदमिश्री से सम्मानित मालेनी अवस्थी उत्तर प्रदेश के कन्नौज की रहने वाली है उनके पती वरिष्ट IAS अधिकारी अवनीश अवस्थी है वहीं बात करें जीचान अयूब की तो उन्होंने बॉलिवड की काई फिल्मों में अपने अभिने से दर्शकों के बीच खास जगा बनाई है बीते दिनों जीचान अयूब NRC और नागरिक्ता कानून का विरोध करने की वजह से काफी सुर्खियों में थे दिल्ली स्थित जामिया मिलिया इसलामिया विश्व विद्याले के छात्रन नागरिक्ता कानून के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे जीचान अयूब ने छात्रों के प्रदर्शन को सही बताया था उन्होंने ट्वीट कर NRC और कैब के विरोध प्रदर्शन को सही ठहराया जीशान अयूप ने ट्वीट में लिखा था असम से विडियोज आ ही नहीं पा रहे जब दिल्ली में ये हाल है तो असम की तो क्या ही बात करें उन्होंने अगले ट्वीट में लिखा हैश्टाग जामिया के दोस्तों लडाई जारी रखना जल्द मैं भी आऊंगा साथ जुड़ने अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की बॉलिवुड की लेटेस्ट अबडेट्स देखने के लिए फिर मिलेंगे बॉलिवुड की ऐसी ही ताजा तरीन खबरों के साथ तब तक के लिए बाई बाई